Hi everyone, welcome to my channel. मैं हूं शिवानी, लेकर आ गई हूं आप लोगों के लिए एक और हैशटैग BeBold की वीडियो। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अनचाही Pregnancy अगर आपको हो गई है, मतलब कि आप प्रेग्नेंट हो गए हो लेकिन इस Pregnancy को आप कंटिन्यू नहीं करना चाहते, तो आप क्या करो। मेरे पास समय रहते इसके बारे में क्वेरी आती रहती है। कभी कोई पूछता है अपनी गर्लफ्रेंड के लिए, कभी पूछता है कोई अपनी वाइफ के लिए, कभी लड़कियां खुद भी मुझसे क्वेश्चन पूछती हैं कि मैम अब मैं क्या करूं। तो चलिए आज आपको सॉल्यूशन मैं दे दूंगी इसका, लेकिन पहला मेरा सजेशन आप लोगों के लिए यही रहेगा कि कोशिश कीजिए कि इस नौबत तक आप पहुँचे ही ना। अगर आपको Pregnancy नहीं चाहिए तो संबंध बनाते समय बहुत ज़्यादा सावधानी रखिए, प्रिकॉशंस का यूज़ कीजिए और ऐसी प्रिकॉशन यूज़ कीजिए जो आपके लिए अच्छे से काम करे। और अपने जो भी आपका प्रिकॉशन का तरीका आप यूज़ कर रहे हो उसके बारे में कंप्लीट जानकारी ज़रूर लीजिए कि आप उसे सही तरीके से यूज़ कर भी रहे हो या नहीं कर रहे हो। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करना, कमेंट करके मुझे आप अपनी और भी कोई क्वेरी हो या फीडबैक हो वो आप शेयर कर सकते हो। सब्सक्राइब कर लेना मेरे चैनल को ताकि आप और भी मेरी आने वाली वीडियोज़ देख पाओ। आइए शुरू करते हैं, let's get started. सबसे पहली बात, आपको अपनी Pregnancy का कंफर्मेशन ले लेना है कि आप प्रेग्नेंट हो या नहीं हो। आप घर पे Pregnancy टेस्ट लेके चेक कर सकते हो। इसके ऊपर रिसेंटली मैंने वीडियो बनाई थी, हैशटैग BeBold playlist में आपको मिल जाएगी कि सही तरीके से कैसे घर पे कंफर्म करना है कि आप प्रेग्नेंट हो या नहीं हो। एक बार कंफर्मेशन होने के बाद में फिर आप देखो कि अगर आपको ये Pregnancy नहीं चाहिए तो आपको अब क्या करना है। देखो, सबसे जो रिकमेंडेड तरीका है वो ये है कि शुरुआती दिनों में ही जब आपके पीरियड मिस होते हैं, हो गए मिस, उसके बाद आपने दो चार दिन बाद आप वेट करते हो पीरियड का और उस टाइम पे फिर आप जब Pregnancy टेस्ट लेते हो उसमें भी कंफर्म आ गया कि आप प्रेग्नेंट हो, तो तभी ही एक्शन लो। वेट नहीं करना है कि जब लाइक पंद्रह दिन बाद आप सोच रहे हो कि क्या करूं, बीस दिन बाद या एक महीने बाद। जितनी ज़्यादा Pregnancy आगे बढ़ती जाएगी उतना ही आपको दिक्कत होगी इस बच्चे को कंटिन्यू नहीं करने में, अबॉर्शन कराने में। तो जितना जल्दी आप इस चीज़ का एक्शन लोगे उतना ही ज़्यादा सही है। अब एक्शन लेने के लिए आपने डिसाइड कर लिया कि हाँ मुझे ये Pregnancy आगे कंटिन्यू नहीं करनी और आपका शुरुआती ही टाइम है, लाइक अभी आपके पीरियड मिस हुए हैं और पीरियड मिस की जो डेट है उसके विद इन एक हफ्ते या दो हफ्ते में ही अगर आप हो तो आप इजीली मेडिसिन खा के, गोली खा के, दवाई खा के जो अबॉर्शन वाली होती है उससे आप अपना अबॉर्शन कर सकते हो। लेकिन उसका क्या तरीका है, कैसे लेना है, क्या सावधानियां रखनी है, वो सब कुछ अभी मैं आपको बताऊंगी। दूसरा सिनेरियो देख लेते हैं कि अगर आपके ज़्यादा दिन हो गए हैं, लाइक महीने से भी ऊपर हो गया है, विद इन अ मंथ अगर आप करते हो तो आप मेडिसिन लेके कर सकते हो। और अगर मंथ से ऊपर हो गया है, एक महीने से ऊपर का आपका टाइम हो गया है पीरियड मिस हुए हुए, और उसके बाद फिर आप सोच रहे हो अबॉर्शन के लिए, तो फिर वो मेडिसिन खा के आपका अबॉर्शन होना बहुत मुश्किल है। फिर आपको शायद दूसरे तरीके अपनाने पड़े। एक और तरीका ये होता है कि आप डॉक्टर के पास जाओ और उनकी देखरेख में वो आपको फिर या तो जो मेडिसिन है उसे इंसर्ट किया जाता है आपके वजाइना के थ्रू, आपके यूट्रस में रखा जाता है, वैसे करके फिर होगा, या फिर और टाइम हो गया है, अगर वैसे भी नहीं पॉसिबल है, बच्चा थोड़ा बड़ा होता जा रहा है आपके अंदर, लाइक डेढ़ महीना हो गया, दो महीना हो गया, तो ऐसे में फिर आपका हो सकता है सर्जिकल तरीके से सर्जरी करके तब आपका अबॉर्शन जो है वो करना पड़े। अब डिस्कस करते हैं जो पहला तरीका मैंने आपको बताया कि जो मेडिसिन खा के गोली लेके जो अबॉर्शन होता है वो कैसे होगा, उसको हम थोड़ा डिटेल में जानते हैं, समझते हैं। पहली चीज़ तो ये मेडिसिन आपको कहाँ से मिलेगी, इसके लिए आपको जाना है अपने नियर बाय किसी भी गायनेक के पास, गायनोलॉजिस्ट के पास, और उनसे ये चीज़ डिस्कस करनी है कि आपको ये Pregnancy नहीं चाहिए, आपको अबॉर्ट करानी है। हो सकता है वो आपसे कुछ सवाल पूछें कि क्या रीज़न है, क्यों नहीं आप कंटिन्यू करना चाहते, तो आप उन्हें बता सकते हो कि जैसे कि हो सकता है आपकी अभी शादी ना हुई हो तो इसलिए आप करना चाहते हो, या फिर अभी आपकी नई नई शादी हुई है और आपको अभी बच्चा नहीं चाहिए, या फिर अभी आपका पहला बच्चा अभी अभी हुआ है, बहुत छोटा है और आपको अभी दूसरा बच्चा नहीं चाहिए। जो भी आपका रीज़न है वो आप उन्हें बताइए और वो फिर आपको मेडिसिन या तो खुद से अपनी क्लिनिक से देंगे या फिर वो प्रिस्क्राइब करके आपको देंगे, आपको लिख के देंगे, तभी वो केमिस्ट से मिलेगी। ऐसी दवाइयाँ मुश्किल है कि कोई केमिस्ट आपको खुद से दे दे, डायरेक्टली दे दे। वो बात अलग है कि आप किसी गलत तरीके से कोई उसको ले लो, मतलब कुछ जुगाड़ करके ले लो, लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए। मैं आपको अभी रीज़न भी बताऊंगी कि बिना डॉक्टर के अगर आपने ये मेडिसिन ले भी ली ना, कहीं से जुगाड़ करके आपके पास आ गई और आप फिर लेते हो, तो उसका क्या नुकसान हो सकता है वो भी मैं अभी आपको बताऊंगी। देखो, जब आप डॉक्टर के पास जाओगे एक तो वो आपसे ये सब चीज़ें पूछेंगी कि आपको बच्चा नहीं चाहिए, अच्छा ठीक है, शायद हो सकता है वो मशीन से, जो सोनोग्राफी की मशीन होती है, अगर बहुत सारे डॉक्टर के पास वो होती है, वो उसे लगा के चेक भी करें कि बच्चा अभी कितना बड़ा है। ये बहुत ज़रूरी होता है जानना कि बच्चा कितना बड़ा है, कितने वीक का है। अगर आपका बच्चा सात से आठ वीक का है, उसके पहले ही आप कर रहे हो अबॉर्शन, तो सिर्फ आप ये मेडिसिन खा के कर सकते हो, अदरवाइज़ उससे ज़्यादा में नहीं कर सकते हो। जो ये बच्चे की एज जो काउंट की जाती है वो उस दिन से की जाती है जब आपके लास्ट पीरियड आए होंगे। लास्ट पीरियड जब आपको आते हैं उस दिन से काउंट की जाती है, मतलब कि अगले पीरियड जब आपके मिस हो गए ना तब तक ऑलरेडी वो बच्चा एक महीने का हो चुका है, ऐसा माना जाता है। तो जो कैलकुलेशन होती है वो उस हिसाब से होती है। तो अगर आप उसके सात या आठ वीक पहले ही आए हो, यानी कि पीरियड मिस हुए आपके दो हफ्ते या तीन हफ्ते हुए हैं, तभी ये सही टाइम है आपका पिल लेने का। उससे ऊपर का टाइम होता है तो फिर डॉक्टर आपको ये सलाह नहीं देते इस तरीके से मेडिसिन लेने के, नहीं तो वो पूरी तरीके से नहीं हो पाता या बिल्कुल ही नहीं होता। हो सकता है आपको आप मेडिसिन खा लो और ब्लीडिंग हो ही ना, या फिर हो जाए तो थोड़ी बहुत हो। अगर आपको ब्लीडिंग हो भी गई है तो ज़रूरी नहीं है कि उसमें पूरी तरीके से सफाई हो गई हो। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि थोड़ा पार्ट बाहर आ गया और थोड़ा अंदर ही रह गया। सोचिए ऐसे में आगे चल के कितनी ज़्यादा मेडिकल कॉम्प्लिकेशन हो सकती हैं। तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप डॉक्टर की देखरेख में ही इस तरह की दवाई लें, उनसे प्रिस्क्राइब करके लें, ताकि कोई भी कॉम्प्लिकेशन हो गई तो आप उनके पास जा सकें। और कॉम्प्लिकेशन होगी ही नहीं अगर आप प्रॉपरली डॉक्टर के एडवाइस के साथ ये मेडिसिन लेंगे। डॉक्टर आपको चेक करने के बाद बताएंगे कि हाँ आप उस टाइम पीरियड में हो कि आप ये मेडिसिन ले सकते हो। अगर उस टाइम पीरियड में आप नहीं हो तो हो सकता है वो आपको इंसर्ट करके, आपके वजाना में इंसर्ट करके तब आपको अबॉर्शन करने को बोले। अब बात करते हैं कि डॉक्टर आपको जो दवाई देंगे वो एक किट जैसी होगी, उसमें पांच गोलियां होती हैं। इसे MTP kit कहते हैं या अबॉर्शन किट आप कह सकते हो, अबॉर्शन पिल्स आप कह सकते हो। तो ये जो पांच गोलियां होती हैं इसमें एक गोली अलग से होगी और चार गोलियां अलग होंगी। तो एक गोली जो अलग से होती है उसे आपको सबसे पहले खाना होता है और उसके बाद जो बाकी की चार गोलियां हैं वो डॉक्टर आपको आपकी कंडीशन के अकॉर्डिंग अलग-अलग तरीके से सलाह दे सकती है। तो ऐसे में भी बहुत ज़रूरी है कि आप खुद से गोली ना लें, डॉक्टर की सलाह के साथ ही लें। इसके कुछ अलग-अलग आपकी जो डॉक्टर है वो अलग-अलग आपको इसके लिए सलाह दे सकती है कि कैसे ये बाकी की चार गोलियां लेनी है। हो सकता है वो बोलें कि उस पहली गोली के खाने के चौबीस घंटे बाद या अड़तालीस घंटे बाद आपको ये बाकी की चार एक साथ लेनी है, या फिर दो पहले लेनी है और दो बाद में फिर लेनी है, या फिर चारों गोली छः छः घंटे के अंतर पे लेनी है। तो आपकी कंडीशन को देख के वो आपको इस तरह की सलाह कुछ भी दे सकते हैं कि वो बाकी की चार गोलियां कैसे लेनी है। तो ये भी बहुत ज़रूरी है इसके लिए भी कि आप डॉक्टर की सलाह के साथ ही ये बाकी की मेडिसिन जो है वो लीजिए और उनकी देखरेख में ही आप ये किट का यूज़ कीजिए। एक बार जब आप ये यूज़ कर लेते हो किट, हो सकता है आपकी डॉक्टर आपको चारों गोलियां लेने को बोले ही ना, वो बोले कि आप दो ही लो और दो लेने के बाद आपको पीरियड्स जो है वो आना शुरू हो जाए और उसके बाद फिर आपकी डॉक्टर आपको फिर ये भी सलाह देगी कि पीरियड आने के बाद आपको और बाकी की लेनी है या नहीं लेनी है। तो ये सब अपने डॉक्टर के साथ डिस्कस करके आप आगे कंज्यूम करिए ये चारों गोलियां। एक बार आपने जब ये ले ली उसके बाद आपके पीरियड्स आना शुरू हो जाते हैं और पीरियड्स जब आएंगे तो आपकी हैवी ब्लीडिंग होगी, ऑफ कोर्स नॉर्मल से ज़्यादा होगी, थोड़ा पेन आपको बहुत ज़्यादा होगा, क्योंकि ये पिल्स का काम यही होता है कि ये आपके यूट्रस में थोड़ा कॉन्ट्रैक्शन जैसा फील कराएंगे और जिसके ज़रिए आपके अंदर जो भी होगा बेबी बोल सकते हैं, बेबी तो नहीं होगा, बच्चा नहीं बनता है, वो अभी थोड़ा सा ही उसका पार्ट होता है, कोई भ्रूण होता है, तो जो भी होगा अंदर वो सब बाहर निकल जाएगा धीरे धीरे करके। जैसे पीरियड्स आते हैं हमारे वैसे ही करके थोड़ी हैवी ब्लीडिंग हो सकती है, थोड़ा हैवी पेन हो सकता है, एक दो दिन ज़्यादा होगा, उसके बाद थोड़ा नॉर्मल हो जाएगा। ये भी हो सकता है कि पीरियड्स थोड़े लंबे टाइम के लिए आए। नॉर्मली अगर आपके पीरियड पाँच पाँच से सात दिन के अगर आते हैं तो इस बार हो सकता है आठ से दस दिन के आए, मैक्सिमम दस दिन तक की ब्लीडिंग होती है, उससे ऊपर नहीं होती है। एक बार जब आपकी ब्लीडिंग ख़त्म हो जाएगी तो उसके बाद डॉक्टर आपको दोबारा अपने चेकअप के लिए बुला सकते हैं। शायद वो चौदहवें दिन या पंद्रहवें दिन आपको बुलाएंगे और तब वो चेक करते हैं कि पूरी तरीके से अबॉर्शन हुआ या नहीं हुआ, सब कुछ अंदर से साफ़ हो गया है या नहीं हुआ है। अगर आप ये सोचो कि हम दूसरी विज़िट के लिए नहीं जाएंगे और हम Pregnancy टेस्ट लेके चेक कर लेंगे, तो ऐसा गलती बिल्कुल भी नहीं करना है, क्योंकि Pregnancy टेस्ट में अबॉर्शन होने के बाद भी हो सकता है वो आपको पॉजिटिव दिखाए, क्योंकि जो Pregnancy टेस्ट आते हैं ना मार्केट में, वो हमारी बॉडी के अंदर जो एचसीजी की मात्रा होता है उससे चेक करता है और अबॉर्शन होने के बाद भी वो आपको हो सकता है वहाँ पे प्रेग्नेंट दिखाए। तीन से चार वीक तक वो आपको दिखाएगा पॉजिटिव, वहाँ पे तीन से चार वीक लगते हैं आपका वो एचसीजी की मात्रा कम होने में। और आप अगर चार हफ्ते बाद अबॉर्शन पिल आपने जब से ली उसके चार हफ्ते बाद अगर चेक करोगे तब वो हो सकता है आपको नेगेटिव रिजल्ट दिखाए। अदरवाइज अबॉर्शन होने के बाद भी वो आपको अगर आप दूसरे हफ्ते में या तीसरे हफ्ते में चेक करोगे तो वो आपको हो सकता है वहाँ पॉजिटिव ही दिखाए। तो अगर आपको सही तरीके से जानना है कि पूरी तरीके से अबॉर्शन हुआ या नहीं हुआ तो उसके लिए सोनोग्राफी कराना ही ज़रूरी है, या डॉक्टर के पास जाके वो अपनी मशीन से खुद चेक करके आपको बताएंगे कि हुआ या नहीं हुआ। तो ये है प्रोसीजर पूरा कि किस तरीके से पिल्स के थ्रू, पिल्स जो खाने वाले होते हैं उसके थ्रू जो अबॉर्शन है वो होता है। बहुत सारे लोग मेरे पास इस तरीके के मैसेज करते हैं या मेल भी करते हैं कि आप हमें दवाई बता दो कि हम कौन सी लें और कैसे लेनी है और हम कर लेंगे। तो मैं फिर से आपको बोलना चाहूँगी, किसी का बताया हुआ कोई दवाई नहीं लेना है, केमिस्ट से लेके नहीं खाना है, डॉक्टर के पास जाके और उनकी देख रेख में, उनकी निगरानी में आप उनसे पूरा कंसल्ट करके ही ये दवाई लीजिए, अदरवाइज़ आपको प्रॉब्लम हो सकती है। दूसरा क्वेश्चन एक ये भी होता है कि क्या इस दवाई के कोई आगे फ्यूचर में साइड इफ़ेक्ट होते हैं? तो देखो, ये जो मेडिसिन आपने खाई है ना, ये कुछ दिन में लाइक 24 से 48 घंटे ही इसका असर रहता है, उसके बाद इसका असर हमारे शरीर से ख़त्म हो जाता है। तो वैसे तो इसका कोई इतना साइड इफ़ेक्ट नहीं है, लेकिन जैसा मैंने आपको बताया कि जो अबॉर्शन का प्रोसेस होता है, ये दवाइयाँ क्या करती हैं कि आपका यूट्रस में कॉन्ट्रैक्शन जो है वो करती हैं, और आप बार बार अगर ऐसी दवाई लोगे तो हो सकता है आपका जो यूट्रस है वो वीक हो जाए, और आगे चल के जब आप सच में अपना बच्चा करना चाहो, जब आपको Pregnancy सच में चाहिए हो, तो आपका यूट्रस इतना वीक हो गया हो कि वो फिर बच्चा होल्ड ही ना कर पाए और आगे चल के आपको बच्चा करने में कॉम्प्लिकेशन हो।
तो ऐसी दवाइयाँ अपनी पूरी ज़िंदगी में आपने एक या दो बार ली, दैट इज़ ओके, उससे ज़्यादा आपको नहीं लेनी है। कोशिश यही रखनी है कि हम इस अनचाही Pregnancy को ना ही अचीव करें और अपनी प्रिकॉशन पे ज़्यादा ध्यान दें। प्रिकॉशंस के बहुत सारे तरीके होते हैं। कई बार हम जो तरीका यूज़ कर रहे होते हैं हमें वो सही नहीं लगता या हमारे लिए काम नहीं कर रहा होता और इसीलिए हम ठीक से उसे यूज़ नहीं कर पाते। लेकिन बहुत सारे दूसरे तरीके भी हैं प्रिकॉशंस के और आप उनके बारे में पता कीजिए और देखिए एज अ कपल आपके लिए कौन सा सबसे सही तरीका है। मैंने इस पे भी वीडियो बनाई हुई है कि Pregnancy को अवॉइड करने के कौन-कौन से मेथड हैं, उसमें मैंने दस तरीके के मेथड हैं जो बताए हैं, तो आप वो वीडियो देखिए। मैं उसका लिंक आपको इस वीडियो के एंड में एंड स्क्रीन पे दे दूँगी। आप वो वीडियो देख के अपने लिए जो आपके सूटेबल प्रिकॉशन हो वो यूज़ आप कर सकते हो और कोशिश यही करो कि इस तरीके से आपकी अनचाही Pregnancy ना ही हो, और अगर हो गई है तो मैंने आपको तरीका बता दिया आपको क्या करना है। और एक और सबसे बेहतरीन तरीका तो ये है कि अगर आप अबॉर्शन नहीं कराना चाहते, आप डॉक्टर के पास नहीं जाना चाहते, बहुत सारे अनमैरिड लोग होते हैं जो मुझे बोलते हैं कि हम डॉक्टर के पास नहीं जा सकते तो हम क्या करें, तो आप कुछ नहीं कर सकते गाइज। ऐसे में एक दूसरे का हाथ थामो और शादी कर लो ना फिर कि उस बच्चे को इस दुनिया में ले आओ, नहीं तो फिर तो डॉक्टर के पास जाना ही पड़ेगा ना। घर में तो कुछ ऐसे नहीं हो सकता, कुछ करने की कोशिश भी मत कीजिएगा। कोई बहुत सारे लोग होते हैं जो कुछ खाने पीने का बताते रहते हैं, जैसे कि कुछ बहुत गर्म चीज़ें खा लो। कुछ मेरे पास क्वेश्चन आता है कि पपीता खाने से लोग बोलते हैं कि मिसकैरेज के चांसेस होते हैं, तो क्या मुझे अगर Pregnancy नहीं चाहिए तो मैं पपीता खा लूँ? गाइस कोई श्योरिटी नहीं होती है, प्लीज़ अपने हेल्थ के साथ कोई रिस्क मत लो। ऐसा भी हो सकता है कि कुछ खा पी के आपका थोड़ी बहुत ब्लीडिंग हो जाए, ज़रूरी नहीं है पूरी तरीके से अंदर से सफाई हो। जैसे मैंने आपको पहले भी बोला कि सही तरीके से अगर आप चीज़ नहीं करोगे तो कुछ पार्ट हो सकता है बाहर निकल जाए, कुछ अंदर ही रह जाए। सोचो आपके पीरियड्स ही नहीं आ रहे, सोचो कि ठीक से सफाई हुई ही नहीं, आगे चल के मेडिकल कॉम्प्लिकेशन आपको हो गई, फिर आपकी सोचो क्या हाल होगा आपके साथ, सारे में आपकी बदनामी तो होगी ही होगी और खुद के लिए भी आप इतनी बड़ी प्रॉब्लम कर लोगे। तो ऐसे में अगर आप डॉक्टर के पास नहीं जा सकते, अपने घर वालों से बात करो, शादी कर लो, या फिर नहीं तो डॉक्टर के पास जाओ। मेरी तो यही सलाह है, बाकी आपकी मर्ज़ी। इसी नोट के साथ मैं ये वीडियो ख़त्म कर रही हूँ। कुछ इन्फॉर्मेटिव लगा हो, काम का लगा हो, लाइक ज़रूर करिएगा और ऐसी और वीडियोस देखते रहने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। हमारा Vlog Channel भी है, क्या आपको ये पता है? अगर नहीं पता है और अब तक आपने वहाँ पर हमें सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए और डेली व्लॉग्स हमारे देखते रहिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है, PositiveReality चैनल का नाम है। चलिए मैं चलती हूँ, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।